ना संसद में उन्होंने पेश की, ना जनता के सामने रखी। surgical strike की बात करते हैं कि हमने इतने लोग मार गिराए, लेकिन प्रमाण कुछ नहीं, केवल झूठ का पुलिंदा से ये राज कर रहे हैं। मैं आपसे कहना चाहता हूं, ये देश सबका है। आज हमसे कहते हैं हिंदुओं एक हो जाओ, हिंदू एक हो जाओ, हिंदू धर्म खतरे में है।
सुर्खियों में बने रहने के लिए गैर जिम्मेदाराना बयान देना ये congress पार्टी का चरित्र है। लेकिन आप भारतीय सेना के खिलाफ बोलेंगे, ये भारत बर्दाश्त नहीं करेगा। ये भी सब जानते हैं कि आदरणीय प्रधानमंत्री श्री narendra modi जी से राहुल गांधी और congress पार्टी को नफरत है, लेकिन श्री narendra modi जी से नफरत करते करते ऐसा प्रतीत होता है कि राहुल गांधी और digvijaya singh अब अंधे हो गए हैं। उनको अपनी जिम्मेदारी का एहसास भी अब नहीं है। देश के लिए भक्ति भाव भी जो है वो समाप्त हो गया है।